Very good morning to all my dear friends, welcome to Curiously Education. मैं हूं Prashant Mavani. दिन की शुरुआत करते हैं पीटर ड्रकर के एक कोट के साथ। The best way to predict the future is to create it, right? हम ज्योतिष के पास जाते हैं ना कि फ्यूचर में क्या होने वाला है ये जानने के लिए। देखिए, मेरा तो अभी तक का अनुभव ये रहा है कि इतने कोई खास सटीक ज्योतिष मुझे मिले नहीं, लेकिन ज्योतिष शास्त्र का मैं विरोधी नहीं हूं, राइट? होंगे कुछ स्कॉलर्स, होंगे कुछ ऐसे ज्योतिष जो आपको सही दिशा दिखाए, लेकिन अब मैं थोड़ा यहां पर आपको थोड़ा एक्साजरेटेड लगेगा, लेकिन I would say कि 95% जितने जो ज्योतिष हैं वो आपको ऐसे ही कुछ ना कुछ बता देंगे और हम उसको हकीकत मानकर चलने लगते हैं। ऐसा नहीं है। वो बाकी के 5% जो भी हैं उनको मिलना या फिर उनसे मुलाकात होना इट्स वेरी वेरी डिफिकल्ट, या फिर ये अगेन तकदीर की ही बात हो जाएगी। लेकिन एक बात है कि हमारा फ्यूचर जो है उसको क्रिएट करने की अगर किसी में ताकत है तो वो हम में ही है, और अगर हम ही आज से कुछ ऐसी चीज़ें करना स्टार्ट कर दें जिससे हम हमारे फ्यूचर को बना सके, तो इट्स लाइक आप अपने खुद के ज्योतिष बन गए, इजंट इट? आप खुद के अपने फ्यूचर के या फिर जीवन के निर्माता बन गए। ये ताकत भी कुदरत ने हमें दी है। सोचिएगा इसके बारे में। 30 September 2023 है आज, दिन है Saturday. Editorials and articles analysis में आप सभी का स्वागत है दोस्तों। आज हमारे टेबल पर काफी सारे इंटरेस्टिंग टॉपिक्स हैं, लेकिन सबसे इंपॉर्टेंट अगर कोई टॉपिक है आज का तो it is this one, motivating public servants to serve the public, right? ये आर्टिकल पता है किसने लिखा है? मैं यहां पर नाम लिख दे रहा हूं, थोड़ा आप इनके बारे में रिसर्च कर लीजिएगा, मैं आपको ब्रीफ तो दे ही रहा हूं। इनका नाम है जूलियो रिबेरो। जूलियो रिबेरो साहब जो हैं उनकी एज लगभग लगभग 94 के आसपास है आज, और वो एक रिटायर्ड आईपीएस ऑफिसर हैं, राइट? और जूलियो साहब जो हैं वो डीजीपी रहे हैं, गुजरात के डीजीपी थे, फिर पंजाब के भी डीजीपी रहे हैं आई थिंक। पंजाब का मुझे श्योर नहीं, बट आई थिंक वो पंजाब के भी डीजीपी थे, not sure about Punjab. Mumbai के कमिश्नर थे एक समय पर, और आप कभी पढ़िएगा उनके बारे में, जीवन इनका जो है, राइट, बुलेट फॉर बुलेट नाम की एक किताब है, उनकी ऑटोबायोग्राफी है, वो कभी पढ़िएगा। You will know so many things about civil services. आपको आपकी पर्सनालिटी कैसे डेवलप करनी चाहिए, मीन्स आपको उसमें से हिंट्स मिलेगी। अगर आप रीड बिटवीन द लाइंस कर पाए then you will get so many nuggets, golden nuggets. तो मेरे तो काफ़ी फेवरेट रहे हैं जूलियो रिबेरो साहब, राइट? बहुत ही भले इंसान, बहुत ही अच्छे इंसान हैं, और आप कह सकते हैं कि वो आईपीएस ऑफिसर कम और लोगों के साथ मिलजुल कर रहने वाले एक व्यक्ति ज्यादा हैं, राइट? वो जो जेन्युइनली हम कहते हैं ना पब्लिक सर्वेंट, परफेक्टली फिट बैठते हैं जूलियो रिबेरो साहब। ये रही उनकी तस्वीर आपकी स्क्रीन पर। इनके आर्टिकल में उन्होंने लिखा है कि दो चीज़ें लास्ट वीक हुई। एक चीज़ ये कि एक अनिल स्वरूप जो एक IAS officer, retired IAS officer हैं, तो उनकी एक किताब है। तो इस किताब में क्या-क्या पॉलिटिशियंस के साथ उनके इंटरेक्शन रहे, क्या-क्या अनुभव रहा, वो सारी चीज़ें अनिल स्वरूप साहब ने लिखी हैं। तो इस किताब का फॉरवर्ड लिखने के लिए रिबेरियो साहब जो हैं या फिर जूलियो साहब जो हैं, तो उनको अनिल स्वरूप साहब ने कहा। तो ये एक चीज़ हुई। सेकंड चीज़, जो प्रकाश सिंह साहब हैं, retired IPS officer, I am sure आप इनके बारे में जानते होंगे, जो सेवन पुलिस रिफॉर्म्स वाले जो वाला जो केस किया था ना सुप्रीम कोर्ट में, और सुप्रीम कोर्ट ने फिर कहा था कि सात चीज़ें हैं जो सारे राज्यों को सेवन पुलिस रिफॉर्म्स इंप्लीमेंट करने की ज़रूरत, तो ये प्रकाश सिंह साहब ने की थी। तो ये रिटायर्ड आईपीएस ऑफिसर है और उन्होंने एक आईपीएफ नाम की ऑर्गेनाइजेशन जो है उसके उसमें ये जो जूलियो रिबेरो साहब है, तो उनको सम्मानित करने की एक बेसिकली एक अवार्ड देने के लिए इनविटेशन दिया, राइट। तो ये दो चीज़ें हुई, ठीक है। अब हम चीज़ों में थोड़ा अंदर उतरते हैं। एक ऑर्गेनाइजेशन है जिसका नाम है कॉन्स्टिट्यूशनल कंडक्ट ग्रुप, राइट। ये गवर्नमेंट की संस्था नहीं है, समझ लीजिए कि ये एक प्रकार का एनजीओ है, राइट। तो कॉन्स्टिट्यूशनल कंडक्ट ग्रुप जो है, इसका मेन काम ये है कि जो गवर्नेंस में जो जो खामियां हैं, इन सारी खामियां खामियों को हाईलाइट करना, पॉइंट आउट करना। और ये सीसीजी जो है, तो इसमें आपको फॉर्मर सिविल सर्वेंट्स देखने को मिलते हैं, और क्योंकि इनके पास इतना अच्छा अनुभव है और फिर वो अंदर से भी उन्होंने काम किया है, अब सिस्टम के बाहर है, तो सारी चीज़ें जो हैं वो अच्छी तरीके से एक बहुत ही अच्छा, जिसको कहते हैं वेंटेज पॉइंट। वेंटेज पॉइंट का मतलब होता है अंग्रेजी में कि एक ऐसी जगह जहां पर आप बैठे हैं तो आपको वहां से दूसरी सारी चीज़ें जो है वो क्लियरली नज़र आती हैं। इट्स लाइक अगर हम कोई एक फोर्ट पर बैठे हैं या फिर कोई ऊंचाई पर बैठे तो जैसे हमें इर्द गिर्द का एरिया पूरा क्लियरली दिखता है। So that's what vantage point is all about, right? Now यहां पर उन्होंने जो लखीम लखीमपुर खेरी नाम की जगह है ना उत्तर प्रदेश में, तो अनिल स्वरूप साहब जो हैं उस समय पर डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट थे, और लखीम लखीमपुर खेरी बहुत ही पुरानी बात है। तो उस समय पर क्या हुआ था कि वहाँ के जो लोकल जो रूलिंग पार्टी है, तो उनके उस क्षेत्र के पार्टी प्रेसिडेंट जो हैं वो एक जुलूस निकालना चाहते थे, लेकिन उनको परमिशन नहीं दी गई। अनिल स्वरूप साहब जो हैं उन्होंने कहा कि नहीं, आपको परमिशन नहीं मिल सकती, और उन्होंने परमिशन देने से इसलिए मना किया था क्योंकि उनको लग रहा था कि अगर परमिशन दी जाएगी और अगर ये लोग जुलूस निकालेंगे तो फिर रायोट्स हो सकती है। तो उसके बाद ये जो पार्टी के चीफ थे उन्होंने आईएएस ऑफिसर की बात नहीं मानी, डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट की बात नहीं मानी, और फिर वो जुलूस निकल निकाल कर निकले, और फिर अनिल स्वरूप साहब ने आदेश दिया कि भाई इनको जेल में डाल दो। तो जब उनको जेल में लॉकअप में डाला गया तो सीएम का फोन आया उन पर, चीफ मिनिस्टर का, उत्तर प्रदेश के चीफ मिनिस्टर डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट को कॉल करके पूछते कि भाई आपने हमारे आदमी को क्यों अंदर डाला है। तो उस समय पर जो अनिल स्वरूप साहब हैं उन्होंने बहुत ही अच्छी तरीके से अपनी मीन्स अपनी जो पोजीशन थी, अपना जो डिसीजन था वो एक्सप्लेन किया चीफ मिनिस्टर साहब को और कहा कि ये चीज़ें थी, ये ये पॉसिबिलिटीज़ थी, रायोट्स हो सकती थी, तो दैट्स द रीज़न कि मैंने उनको कहा भी था कि आपको परमिशन नहीं मिलेगी, फिर भी उन्होंने रूल्स एंड रेगुलेशंस को फॉलो नहीं किया और फिर उनको अंदर हमें लॉकअप में डालना पड़ा। ठीक है, तो चीफ ऑफ कोर्स ऐसा जब भी इंसिडेंट होता है तो चीफ मिनिस्टर को थोड़ी पसंद आता है, मीन्स उनको बिल्कुल पसंद नहीं आएगा कि आपने उनका आदेश नहीं माना, आपने उनकी बात नहीं मानी, बड़ा ईगो, ये वो एक्सेट्रा, बहुत सारी चीज़ें। लेकिन यहां पर अथॉरिटी और प्रैग्मेटिज्म दोनों का एक अच्छा बैलेंस किया। प्रैग्मेटिज्म यानी कि आप समझ लीजिए कि बुद्धि से काम करना। तो उन्होंने कहा अनिल स्वरूप साहब ने कि अगर, अगर ये जो आपके पार्टी के जो लीडर हैं अगर उनको जेल से रिहा किया जाए या फिर लॉकअप में से रिहा किया जाए, तो फिर अगर वो प्रॉमिस करते हैं, आप प्रॉमिस करते हैं कि फिर वो रायोट्स मीन्स ये जुलूस निकालना या फिर प्रोसेशन निकालने का काम नहीं करेंगे, तो फिर हम, हमें, हम इनको छोड़ देते हैं। लेकिन अगर वो फिर से ऐसा करेंगे तो फिर उनको पकड़ा जाएगा, अगर आप कहते हैं तो। तो ऐसी एक ऐसा एक इंसिडेंट हुआ, मैंने बहुत ही ब्रीफली आपको ये इंसिडेंट एक्सप्लेन किया है। दिस इंडिकेट्स इस प्रकार के सिविल सर्वेंट्स जो हैं वो आज रेयरेस्ट ऑफ द रेयर हैं, शायद बचे ही नहीं है, बहुत कम हो गए, राइट। गिन आप एक राज्य के अंदर मीन्स अपनी उंगलियों में गिन सके उतने ही हैं जो चीफ मिनिस्टर होम मिनिस्टर को कह दे कि अगर कोई गलत चीज है तो फिर वो गलत है। द रीजन इज कि अगर आप एक बार पैसों के चक्कर में आ गए, अगर आपने घूस लेना स्टार्ट कर दिया, राइट। देखिए कुछ ऐसी चीजें हैं जिनको आपको नजरअंदाज करना ही पड़ेगा। This is a reality, and when I say reality I mean to say कि अगर आपका, आपको पता है कि अलग-अलग गवर्नमेंट की ऑफिसेज में पैसे लिए जा रहे हैं, हाँ आपके सामने कुछ चीज़ हो रही है या फिर बहुत ज़्यादा हो रही है तो आप वहाँ पर जाइए, रेड लगाइए, ये सारी चीज़ें, दैट्स अ डिफरेंट थिंग। लेकिन आप फिर हर एक मीन्स जितने भी सिविल सर्वेंट्स हैं, जो भी क्लास थ्री से लेकर सुपर क्लास वन तक सारे लोगों के पीछे ही ऐसे पड़ जाएंगे कि बस आपका काम है कि उनको पकड़ना, अगर वो मिशन है तो that's not going to help you. ये एक बहुत ही प्रैक्टिकल बात बता रहा हूं मैं। इसका मतलब ये नहीं है कि जो हो रहा है वो होने दो, नॉट एट ऑल। लेकिन सबसे पहले जो है वो आप हंड्रेड परसेंट क्लीन होने चाहिए। This is number one thing कि आपने कभी भी कोई ऐसी गलत चीज में अपने आप को इन्वॉल्व नहीं किया है। This is number one condition. पता है क्यों? क्योंकि अगर आपने कुछ भी किया, लेट्स से अगर आपने दो हजार रुपए की भी घूस ली है, राइट, तो फिर ये आपको बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम मीन्स फ्यूचर में अगर आप कोई ऐसा फर्म डिसीजन लेंगे या फिर आप कोई ऐसी चीज़ करना चाहते हैं जिससे एक बहुत बड़ा बदलाव आए, तो आपको मीन्स क्योंकि बहुत सारे लोग इसमें इन्वॉल्व हैं, आपके साथ दूसरे लोगों ने भी मलाई खाई है, तो फिर वो मीन्स आप एक्सपोज हो सकते हैं। This is number one. Number two, psychologically और मेंटली भी अगर आपने पैसे लिए हैं तो फिर आप, आप समझ लीजिए you directly indirectly you are a slave. अभी पावर में है इसलिए सारी चीज़ें चल रही है, आप ऐसे लोगों के साथ है, लेकिन कभी भी राइट चीज़ें जो हैं वो आपके खिलाफ हो सकती है, जेल भी जाना पड़ सकता है और बहुत सारे ऐसे केसेस भी हमने देखे हैं। एंड जैसा मैंने आपको बताया ना कि हंड्रेड परसेंट आप क्लीन होने चाहिए, करप्शन फ्री, और इसी के साथ साथ जो आपकी सर्विस हैं उसके रूल्स एंड रेगुलेशंस जो हैं वो आपको अच्छी तरीके से पता होने चाहिए, क्या चीज़ें आप कर सकते हैं, क्या चीज़ें नहीं कर सकते, डूज एंड डोंट्स, सर्विसेज की टर्म्स एंड कंडीशन, सारी चीज़ें कि आपको कब निकाला जा सकता है, सारा transfer, who is your boss, आप किसके बॉस हैं, ये रूल्स एंड रेगुलेशंस अच्छे जब होंगे आपके दिमाग में, then you can play the game, तब जाकर आप जो, जो राइट काम है वो कर सकते हैं। तो ये गलत काम करने से आप तभी मना कर सकते हैं जब आप हंड्रेड परसेंट क्लीन हो। और एक वक्त था जब सिविल सर्वेंट्स जो है वो ऐसे सिविल सर्वेंट्स काफ़ी ज़्यादा कॉमन थे। तो यहाँ पर ये अनिल, अनिल साहब जो हैं, अनिल स्वरूप साहब, उनकी किताब में उन्होंने यही सारी चीज़ें बताई है कि कैसे वो पॉलिटिशियंस जो हैं तो उनके साथ कैसे कैसे पॉलिटिशियंस उनको मिले जीवन में, अपने सर्विस में, etcetera. So this are the things. Now जो ऐसे करप्शन, करप्शन फ्री या फिर बहुत ही एफिशिएंट केपेबल ऑफिसर्स जो होते हैं ना, वैसे रेगुलर टाइम पर उन, उनकी उतनी ज़्यादा डिमांड ना हो, लेकिन जब चीज़ें क्रिटिकल हो जाए, जब चीज़ें और ज़्यादा डिफ़िकल्ट हो जाए, तो उस समय पर ऐसे ही ऑफिसर्स जो हैं उनको लिस्ट में से चुना जाता है। जो ब्लैक लिस्ट है ना, जहाँ पर ऐसा है कि भाई ये करप्शन नहीं करें, ये हमारे पार्टी के किसी के काम के नहीं है, एक्सेट्रा, तो ये सारे लिस्ट में से जो बेस्ट ऑफिसर्स हैं उनको क्रिटिकल टास्क के लिए सिलेक्ट किया जाएगा। और अनिल साहब जो है उनके साथ ऐसा ही हुआ। जो कोयला का घोटाला हुआ था उसके बाद कोयले का ऑक्शन जो हुआ ना, ये माइंस का, तो उसमें मेन चीज़ जो है वो अनिल साहब ने ही हैंडल की। फिर हमारे यहाँ पर जो हेल्थ इंश्योरेंस की आयुष्मान भारत की जो स्कीम चल रही है, तो इसके इम्प्लीमेंटेशन का काम जो है उसकी रिस्पॉन्सिबिलिटी भी अनिल साहब को दी गई। प्राइम मिनिस्टर ऑफिस में जो लीडिंग प्रोजेक्ट्स मॉनिटरिंग ग्रुप हैं, जो बड़े-बड़े प्रोजेक्ट्स को मॉनिटर करने का काम है, वो भी अनिल साहब कर रहे हैं। तो एज यू कैन सी कि पर्सनल इंटीग्रिटी और एबिलिटी वाले जो ऑफिसर्स होते हैं वो थोड़े बहुत डिफिकल्ट फेसेस में ग्राउंड लेवल पर उनको डिफिकल्टीज फेस करनी पड़ेगी, लेकिन अगर वो ये चीज़ करते रहे, अपना काम करते रहे, निष्ठा से अपना काम करते रहे, तो एक वक्त आएगा जब वो टॉप लेवल पर पहुंचेंगे। और दूसरी, अब ये बात होगी, अब आईपीएफ की बात करते हैं। आईपीएफ यानी कि इंडियन पुलिस फाउंडेशन। देखिए, किसी भी ऑर्गेनाइजेशन में कोई भी कलीग्स जो हैं वो आपको उतना ज़्यादा स्पॉटलाइट में नहीं रखेंगे, राइट। जेलसी, ये सारी चीज़ें बहुत ज़्यादा होती रहती हैं। लेकिन यहाँ पर क्या है कि यहाँ पर जो पुलिस फाउंडेशन जो है तो इसमें जो रिटायर्ड ऑफिसर्स हैं तो उनको ऑनर किया जा रहा है और इनको इनवाइट किया गया जूलियो रिबेरो साहब को। तो फिर पहले उन्होंने मना कर दिया, लेकिन फिर उसके बाद उन्होंने सोचा कि यार ये प्योर दिल से हैं, ये प्योर इमोशन से हैं, प्योर जो सर्विस है वो अच्छी सर्विस की है, तो इस चीज़ को लेकर लोग मुझे अवार्ड देना चाहते हैं। अब उनकी एज 94 है तो यू कैन इमेजिन कि उनको अवार्ड अवार्ड से कोई फ़र्क नहीं पड़ता है। वो खुद लिखते हैं कि भाई मेरा एक पाँव कबर में है तो मुझे ये अवार्ड से क्या फ़ायदा होगा। लेकिन फिर उन्होंने समझा कि नहीं, ये अवार्ड से ऐसा होगा कि दूसरे जो लोग हैं, जो जूनियर्स हैं, जो नए लोग सर्विसेज में आ रहे हैं, उनको भी डायरेक्ट इनडायरेक्ट मोटिवेशन मिलेगा। तो ये आईपीएफ जो है ये एक एक्स डिपार्टमेंटल थिंक टैंक है और इसकी स्थापना जो है वो आसाम के फॉर्मर डीजीपी एन रामचंद्रन साहब ने की और जो प्रकाश सिंह साहब हैं वो लंबे समय से इसके साथ जुड़े हुए हैं। तो यहाँ पर ये जो आईपीएस ऑफिसर्स होते हैं, फॉर्मर आईपीएस ऑफिसर्स, तो उनके पास बहुत सारा अनुभव है, बहुत सारा ऐसे हैं जो बहुत स्कॉलरी हैं, राइट। उनके पास वो मीन्स वो स्कॉलर्स हैं, उनके पास वो सारे आइडियाज़ हैं, सारी वो रिसर्च हैं। तो यहाँ पर क्या-क्या चीज़ें जो हैं वो प्रैक्टिकल यूज़ में, कौन से लॉज, क्या-क्या चीज़ें हम प्रैक्टिकली कर सकते हैं, ये सारी चीज़ें सिखाने के लिए ये आईपीएफ एक बहुत ही अच्छा ऑर्गेनाइजेशन है। तो सीसीजी और आईपीएफ मिल जाए और मिलकर काम करने लगे तो it will be a very big thing for civil servants. और हमारी सिविल सर्विसेज में जो खामियां हैं उन खामियों को निकालने में ये दोनों ऑर्गेनाइजेशंस एक बहुत ही इंपॉर्टेंट रोल प्ले कर सकती हैं। एंड एज वी नो कि अगर हमारी सिविल सर्विसेज क्लीन हो गई, अगर वो रोबस्ट हो गई, अगर ये जो हमारी स्टील की फ्रेम है उसमें थोड़ा बहुत जो डस्ट लगा है वो डस्ट निकल गया और ये फिर से अगर चमकने लगेगी तो देश चमकने लगेगा। Dear friends, uh, let's talk about uh, one more legend. एक और लेजेंड है ऐसे, राइट। अनफॉर्चुनेटली अब वो इस दुनिया में नहीं रहे, उनकी भी एज जो है वो 80 प्लस थी। प्रोफेसर स्वामीनाथन, ग्रीन रेवोल्यूशन के पिता हमारे देश में, राइट। ग्रीन रेवोल्यूशन जो हुआ तो उसके पिता, father of India's green revolution professor M S Swaminathan एक लिविंग लेजेंड थे। हमेशा उनको याद रखा जाएगा, उनका जो कंट्रीब्यूशन है इट इज़ आउटस्टैंडिंग और उनका निधन होना जो है वो एक, एक पूरा जो एक एरा है उसकी एक आप कह सकते हैं समाप्ति हो गई। प्रोफेसर स्वामीनाथन जो हैं उनका एक बहुत ही इंटरेस्टिंग इंसिडेंट है। उस समय पर वो Indian Agriculture and Research Institute IARI के डायरेक्टर थे। तो उस समय के हमारे प्राइम मिनिस्टर इंदिरा गांधी जी जो हैं, तो उनके साथ कार में बैठकर उनको कहीं पर जाना था, कोई एक जगह थी जहां पर वो जा रहे थे, तो 30 मिनट्स उनके पास थी कि दोनों प्राइम मिनिस्टर और स्वामीनाथन साहब जो हैं वो एक दूसरे के साथ बातचीत कर सके। तो चलती हुई कार में ही प्राइम मिनिस्टर गांधी जो हैं उन्होंने कहा कि भाई आप जो बता रहे हैं ग्रीन रेवोल्यूशन एक्सेट्रा वो इंप्लीमेंट करने के लिए तैयार हैं हम, लेकिन आपको मुझे कमिटमेंट देना पड़ेगा कि आज से कुछ सालों के अंदर हमारे देश में 10 मिलियन टन जितना वीट गेहूं जो है वो सरप्लस में होगा, पैदावार जो है वो बहुत ज़्यादा बहुत ज़्यादा बढ़ेगी। अगर आप मुझे ये कमिटमेंट देते हैं तो फिर हम इस पर आगे बढ़ते हैं। और स्वामीनाथन साहब जो हैं वो उस दिन कहते हैं कि जी हाँ, हम कमिटमेंट देने के लिए तैयार हैं, आप निश्चिंत रहिए, ग्रीन रेवोल्यूशन से भारत में प्रोडक्शन जो है, वीट प्रोडक्शन, राइस का प्रोडक्शन, ये काफ़ी ज़्यादा बढ़ेगा और अमेरिका से जो हमें गेहूं मंगवाने पड़ रहे हैं ये सारी चीज़ें नहीं होगी। और प्राइम मिनिस्टर जो है वो भी कहते थे कि भाई अमेरिकन्स जो हैं वो फिर गेहूं बेचकर गेहूं हमें प्रोवाइड करते हैं, लेकिन उसी के साथ साथ बहुत सारी चीज़ें जो हैं वो डिमांड भी करते हैं। तो कहीं ना कहीं वो चाहते थे कि ये सारी चीज़ों से हमारा देश जो है वो इंडिपेंडेंट हो जाए। उस दिन स्वामीनाथन साहब ने कमिटमेंट दिया और उसके बाद जो हुआ वो इतिहास है, राइट, वो पूरी दुनिया जानती है। शिप टू माउथ वाली कंडीशन थी कि जहाज में जब गेहूं आते थे, खाने पीने के ये जो अनाज आता था, तो फिर ये अनाज गरीबों में बांटा जाता था और तब जाकर हमारा पेट हम पाल रहे थे। ऐसी सिचुएशन थी हमारी 1960s के समय में भारत की। आज़ादी के बाद सिचुएशन जो है वो बहुत ही ख़राब थी हमारी। ऐसा नहीं था भले ही हमारे देश की धरती सोना उगले उगले हीरो मोती, ये सारी बात सच है, लेकिन उस समय पर हमारी कैपेसिटी वो नहीं थी। तो ग्रीन रेवोल्यूशन की वजह से, हरित क्रांति की वजह से हमारा देश जो है वो सेल्फ सफिशिएंट बना। और बंगाल फेमाइन हुआ था 1940s में, राइट, और 1940s के बाद भारत मीन्स कोई भी देश जो है, पूरी दुनिया डर गई थी कि भाई ये फेमाइन जो है वो नहीं होना चाहिए, कुछ भी हो जाए अवॉइड फेमाइन। चाइना में इसके बाद भी फेमाइन हुआ, लेकिन अच्छी बात है कि हमारे देश में फिर ये बंगाल फेमाइन, उस समय तो फोर्टीज़ में ब्रिटिश राज था, लेकिन आज़ादी के बाद हमारे देश में कभी भी इतनी ख़राब शिप टू माउथ वाली हालत थी, फिर भी फेमाइन नहीं होने दिया। फिर पी एल फोर एटी रिलायंस, ये प्रोग्राम जो था ये यूएसए का, ये बेसिकली डेवलपिंग देशों को फूड देने का एक प्रोग्राम था। 1960 में अपना एक्स्ट्रा फूड जो है, एक्स्ट्रा जो दाने थे या फिर ये जो अनाज था, यूएसए मदद के तौर पर दूसरे देशों को भिजवाता था। लेकिन एज यू नो, मैंने कई बार बताया है कि डिप्लोमेसी में कभी भी कोई भी मदद जो है वो फ्री नहीं होती है। तो यहाँ पर भी यूएसए का बहुत सारा स्वार्थ था, उनका भी वो चाहते थे कि यूएसएसआर की तरफ हम ना बढ़े, राइट, हम यूएसए की टीम में रहें, यूएसए की तरफ झुके हुए रहें, तो ये सारी चीज़ें जो हैं वो की जाती थी। इसका विरोध भी काफ़ी हुआ, लेकिन कंट्रोवर्शियल होने के बावजूद भी आई वुड से कि ये हमारे देश को फूड सेल्फ सफिशिएंट बनाने में इसने एक मदद भी की, राइट। इसकी वजह से हमें लगा कि नहीं, हमें परमानेंटली ऐसा नहीं हो सकता कि हम यूएसए पर डिपेंडेंट रहे, we have to find something for ourselves. और फिर ग्रीन रेवोल्यूशन हुआ and we got this professor Swaminathan.
प्रोफेसर स्वामीनाथन जो हैं वो विजनरी भी थे। 1968 में उन्होंने कहा था, 1968 में देखिए हरित क्रांति को तो वो सपोर्ट करते थे, उनके जनेता तो हैं ही हमारे देश में। इसी के साथ साथ वो कहते थे कि हमारी जो मिट्टी है ना, इसका कंजर्वेशन करना बहुत इंपॉर्टेंट है। वो कहते थे कि फिर आप अंधाधुंध पेस्टिसाइड का इस्तेमाल करेंगे तो इसकी इम्पैक्ट हेल्थ पर भी आएगी, और पानी का, ग्राउंड वाटर का आप हद से ज़्यादा इस्तेमाल करेंगे तो फिर ये वाटर टेबल कम हो जाएंगे। सी 1968 में ये सारी चीज़ें उन्होंने एडवांस में कह दी थी कि भाई ग्रीन रेवोल्यूशन इंप्लीमेंट किया जा रहा है, वो नेसेसिटी है, लेकिन इसका मतलब ये नहीं है कि फिर आप, आप अनलिमिटेड हो जाए या फिर आप ब्रेक फ्री हो जाए। No. International rice research institute के उनके टेन्योर के दौरान उस समय पर वो उसके हेड थे। तो इंडोनेशिया जो है उनके प्रेसिडेंट, अ, सुहार्तो साहब जो है वो जो वहाँ के राइस में जो ब्राउन प्लांट, अ, प्लांट होपर नाम का एक, एक कीट, कीट आ गया था, तो इससे राइस जो है वो राइस, राइस की फसलें बर्बाद हो रही थी। तो जनरली अगर कोई दूसरा व्यक्ति होता तो यही कहता कि भाई आप और ज़्यादा पेस्टिसाइड इस्तेमाल कीजिए, लेकिन प्रोफेसर स्वामीनाथन जो हैं उन्होंने इंटीग्रेटेड पेस्ट मैनेजमेंट की एडवाइस दी और फिर बहुत सारे ऐसे पेस्टिसाइड्स जो हैं उनको बैन किया गया इंडोनेशिया में। 57 पेस्टिसाइड्स को बैन किया गया और उसके बाद राइस की फसलें जो हैं वो तो नेचर को ध्यान में रखते हुए चीज़ों पर काम करने वाले एक इंसान थे स्वामीनाथन साहब, राइट। और ऐसा नहीं था कि वो टेक्नोलॉजी के विरोधी थे, वो टेक्नोलॉजी के सपोर्टर थे, लेकिन ब्लाइंड एडवोकेट टेक्नोलॉजी के नहीं थे। जीएम की जब बात आ रही थी तो वो जीएम के ऐसे विरोधी नहीं थे, लेकिन वो कह रहे थे कि अगर विटामिन ए की ही बात है तो राइस, जीएम राइस से अच्छा है कि हम जो ट्रेडिशनल ड्रम स्टिक्स हैं राइस को बनाने के लिए बहुत सारी जगहों में ड्रम स्टिक्स जो हैं उनको डाला जाता है, तो इसमें से विटामिन ए जो है वो राइस के साथ मिल जाता है, तो इस, ये एक बहुत ही ईजी सॉल्यूशन है, ट्रेडिशनल फूड सोर्स रहा है ये न्यूट्रिशन का, तो we should follow this thing rather than going with GM rice. See, तो इस प्रकार की चीज़ें जो थे वो मीन्स ऐसे भले इंसान थे स्वामीनाथन साहब। तो जनरली कई बार लोगों को ये भी लगता है कि ग्रीन रेवोल्यूशन की वजह से बर्बादियां हुई, ऐसा नहीं है। स्वामीनाथन साहब ने ऑलरेडी बताया था कि ये सारी चीज़ों से हमें दूर रहना है। फिर किसान अगर अंधाधुंध ये सारी चीज़ें करते रहें, राइट, अगर वो ज़्यादा पेस्टिसाइड का इस्तेमाल करे, ज़्यादा ग्राउंड वाटर का इस्तेमाल करे, और सरकारी स्कीम्स भी कुछ इस प्रकार की हुआ करती थी, फ्री में इलेक्ट्रिसिटी दे दी तो फिर वो ज़्यादा पानी निकालेंगे ground water, you know. Anyways, Swaminathan commission जो है उसने एक रिपोर्ट तैयार किया और ये रिपोर्ट में बेसिकली यही है कि किसान जो हैं उनको ऑन एन एवरेज 50% जितना प्रॉफिट मिले।
अगर इसका भी इंप्लीमेंटेशन हो जाए, राइट, जो कहते हैं ना लेटर और स्पिरिट में इसका इंप्लीमेंटेशन हो जाए, तो भी स्वामीनाथन साहब को हमने एक बहुत बड़ा ट्रिब्यूट दिया, ये हम मान ले, मान सकते हैं। Moving on to the next topic, uh, let's talk about a very interesting, again, a thing जिनको आज थोड़ा नज़रअंदाज किया जा रहा है, लेकिन this is going to be a हकीकत for every one of us. Aging population, plan for their social security now. ये भारत के बारे में बात हो रही है। इंडिया एजिंग रिपोर्ट 2023 यूएन पॉपुलेशन फंड के द्वारा तैयार किया गया और इसमें पता चलता है कि हमारे देश में अब सीनियर्स जो हैं उनकी संख्या बढ़ने लगेगी और जो यंगस्टर्स हैं उनकी संख्या धीरे धीरे कम होती जाएगी। 2050 तक हमारे देश में ऐसा होगा कि जो सीनियर्स हैं उनकी एज ट्वेंटी, उनकी, उनके सॉरी एज मीन्स उनका परसेंटेज जो है ये 20.8% हो जाएगा। जुलाई 2020 में हमारे यहाँ पर 10.5% सीनियर्स हैं, तो एज यू कैन सी ये डबल हो जाएगा। 51% लोग जो हैं वो वर्किंग एज ग्रुप के पार्ट हैं। अब धीरे धीरे वर्किंग एज ग्रुप वाले लोग जो हैं वो सीनियर्स होते जाएंगे। और मिनिस्ट्री ऑफ स्टेटिस्टिक्स का रिपोर्ट जो है वो भी यूएन के फाइंडिंग के साथ मिलता मिलता जुलता है। एल्डरली पॉपुलेशन 1991 में 6.8% थी, 2016 में ये 9.2% हो गई और 2036 में एल्डरली पॉपुलेशन जो है ये सिक्स, फोर्टीन पॉइंट नाइन परसेंट हो जाएगी। तो ये रिपोर्ट्स ये इंडिकेट करते हैं कि सरकार को एल्डरली वेलफेयर के बारे में आज से ही सोचना स्टार्ट कर देना चाहिए, आज से ही ये नीतियां बनाने की ज़रूरत है, क्योंकि आज जो लोग यहाँ पर काम कर रहे हैं, मैं, आप, हम सब, आने वाले भविष्य में हम सब एक एज को क्रॉस करेंगे। बहुत सारी चीज़ें शायद हम ना कर पाए फिजिकली, राइट, हमें थोड़ा बहुत डिपेंडेंट हो, होना पड़े। तो health care, social security, pension, ये सारी चीज़ों की चिंताएं जो हैं वो हमें भी आज से करने की शुरुआत कर देनी चाहिए और इसी के साथ साथ जो सरकार है उनको भी इस चीज़ को लेकर स्टेप्स उठाने की ज़रूरत है। और ख़ास करके जो आज के यंगस्टर्स हैं उनके लिए प्रॉपर फॉर्मल जॉब्स जनरेट करना वो भी बहुत ही इंपॉर्टेंट है। यूनाइटेड नेशंस का रिपोर्ट कहता है over 40% of elderly in poorest quintile. आज 40% जितने एल्डर्स हैं तो उसमें से 40% जो हैं उनकी हालत बहुत ही ख़राब है, they are very very poor. और कॉरपोरेट सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटी जो है वो इस दिशा में और ज़्यादा इन्वेस्ट करने की ज़रूरत है। सीनियर सिटीजन्स के लिए सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटी एक लंबे समय से 0.3% ही रही है ऑन एन एवरेज, तो सीएसआर इस सीनियर सिटीजन्स के लिए इन्वेस्ट की जाए, दिस इज़ वेरी इंपॉर्टेंट। और इसका शेयर भी इंक्रीज करने की ज़रूरत है। और इसी के साथ सीएसआर यानी कि कॉर्पोरेट सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटी, आपको पता होगा कि कंपनीज जो होती हैं बड़ी कंपनीज, तो उनको उनका जो प्रॉफिट होता है उसका कुछ परसेंटेज वो चैरिटी में, चैरिटी का काम कर सकते हैं। अगर वो करते हैं तो फिर वो उतना टैक्स उनको कम करना, पे करना पड़ेगा।
और ये एक ऐसी व्यवस्था है जिसमें सरकार हर जगह पर नहीं पहुंच सकती, लेकिन जो कंपनीज होती हैं वो कंपनीज अपने इर्द गिर्द के एरिया में अच्छे काम करती है, which is a very good way of helping the society और giving back to society. So this is the thing. तो सी एस आर जो है वो इस दिशा में और ज़्यादा फोकस्ड करने की या फिर और बढ़ाने की ज़रूरत है, right. Now dear friends, let's talk about this one, burning Manipur. एक बहुत ही दुखद बात है कि एक लंबे समय से ये वायलेंस यहाँ पर चल रहा है। सेंट्रल गवर्नमेंट, स्टेट गवर्नमेंट मिलकर भी ये वायलेंस को रोक नहीं पा रही है। मणिपुर में एज वी नो मैती और दूसरी कौन सी कम्युनिटी है, ट्राइबल कम्युनिटी, बताइए कमेंट सेक्शन में, आपको पता होना चाहिए, राइट। ये दिस इज ए पाँच महीने पुराना टॉपिक है और जो रूलिंग पार्टी है वो किस, जो रूलिंग पार्टी के जो लीडर्स हैं वो मैती हैं, राइट। और बेसिकली मैती ट्राइबल कम्युनिटी जो है उनको और ज़्यादा बेनिफिट्स चाहिए, तो ये रूल आने वाला था, इसकी वजह से जो वहाँ की माइनॉरिटी ट्राइबल पार्टी है या फिर ट्राइबल लोग हैं तो उन्होंने विरोध करना स्टार्ट कर दिया, राइट। तो this is something that is going on in Manipur, ठीक है। इस ये मेन रूट कॉज रीजन है और उनका कहना यह है कि ये जो मैती हैं ये हर जगह पर ज़्यादा हैं, जैसे कि गवर्नेंस में पॉलिटिशियंस ज़्यादा हैं और दूसरी सेवाओं में ज़्यादा हैं, और फिर अब इनको और ज़्यादा अगर रिजर्वेशन या फिर स्पेशल स्टेटस दिया जाएगा तो फिर इनका डोमिनेंस और ज़्यादा बढ़ने लगेगा। तो ये क्लैशेस जो हैं उनकी शुरुआत एक लंबे समय से चल रही है। अब एथनिक वायलेंस जो है इसकी वजह से 180 से ज़्यादा लोगों की मृत्यु हुई, न जाने कितनी सारी प्रॉपर्टीज़ जो है वो बर्बाद हो गई। और पूरे देश के लिए सबसे शर्म की बात ये थी जब दो महिलाओं को, एज वी नो कि क्या हुआ था, राइट। अब उस इंसिडेंट को फिर से यहाँ पर दोहराने की ज़रूरत नहीं है। प्राइम मिनिस्टर मोदी साहब को देश को एड्रेस करना पड़ा, जो कहते हैं कि बहुत निंदा भी हुई थी उनकी कि एक लंबे समय तक उन्होंने इस मुद्दे पर चुप्पी रखी थी, ये मणिपुर इश्यू पर, लेकिन फाइनली फिर उन्होंने इस पर अपना एक बयान जो है, अपना स्टेटमेंट दिया। लेकिन मणिपुर वायलेंस जो है वो अब फिर से कारपेट के नीचे चला गया है। चंद्रयान थ्री, जी ट्वेंटी न्यूज़, इन सारी चीज़ों की वजह से मणिपुर में जो चीज़ें हो रही हैं वो उतनी ज़्यादा अब ट्रेंडिंग, ट्रेंडिंग कैटेगरी में नहीं है, ठीक है। और अभी वहाँ के डेप्यूटी कमिश्नर जो हैं तो उनकी ऑफिस को जलाने की कोशिश की, उनको तोड़फोड़ करने की कोशिश की सरकार ने। फिर से यहाँ पर एफ, एफ आफ्सपा जो है, armed forces special power act, उसको एक्सटेंड किया है। और दूसरी बहुत सारी चीज़ें, फॉर एग्जांपल एक राकेश बलवाल नाम के एक आईपीएस ऑफिसर हैं, उनको जम्मू एंड कश्मीर में थे, फिर उनको वापस अपने पेरेंट कैडर मणिपुर में ट्रांसफ़र किया गया। तो ये कोशिशें जो हैं वो सरकार कर रही है।
लेकिन अभी भी ग्रास रूट लेवल पर हमें चेंज देखने को नहीं मिल रहे हैं। It is a matter of shame. अब नेगोशिएशन, बातचीत और इन सारी चीज़ों के माध्यम से एक एमिकेबल सॉल्यूशन ढूंढने की ज़रूरत है। और चीफ मिनिस्टर एन बीरेन सिंह साहब जो हैं तो उनके भी बहुत सारे इश्यूज हमें देखने को मिले हैं। जिस प्रकार से उनको चीज़ों को हैंडल करना चाहिए था वो नहीं कर रहे हैं। एंड अनफॉर्चुनेटली जो सेंट्रल गवर्नमेंट है वो इनको क्यों नहीं निकाल रही है, वरना दूसरी कोई जगह पर ऐसा कुछ हुआ होता तो फिर उनको निकाला जाता, उस चीफ मिनिस्टर को चेंज कर देते, लेकिन यहाँ पर ऐसा नहीं हुआ। बट लेट्स सी कि अब आगे इसमें क्या होता है। बट अनफॉर्चुनेटली हमारा ये राज्य जो है मणिपुर, तो इसके लोगों के लिए ये मीन्स ये एक लंबे समय तक, दो तीन दशक तक ये चीज़ें जो हैं वो चलती रहेगी कि इस ये जो अभी इंसिडेंट हुआ है 2022 में, इसको हमेशा याद रखा जाएगा, क्योंकि बहुत बड़ी दीवारें जो हैं, बहुत बड़ी क्रैक्स जो हैं वो क्रिएट हो गई है कम्युनिटीज़ के बीच में। अनहेल्दी डायनामिक्स, ये भी इंटरेस्टिंग टॉपिक है। Gender bias in cancer care reflects a large health care crisis. समझ में आ गया पूरा article? Gender bias in cancer care, महिलाओं और पुरुषों के कैंसर केयर की बात करें तो यहाँ पर हमें जेंडर बायस देखने को मिलता है, यानी कि पुरुषों को ज़्यादा फैसिलिटीज मिलती हैं, महिला को उतनी ज़्यादा नहीं। दिस इटसेल्फ इंडिकेट्स कि हेल्थ केयर जो है उसमें बहुत बड़ी क्राइसिस अभी चल रही है। लैंसेट का एक रिपोर्ट आया है और पता चला है कि कैंसर में जेंडर बायस देखने को मिल रहा है, राइट। महिलाओं को कैंसर ट्रीटमेंट में उतना ज़्यादा एक्सेस जो है वो नहीं मिल रहा है और कैंसर जो है it is one of the top cause for premature death. 63% cancer death जो है वो इंडियन वुमेन की जो 63% मीन्स जो भारत की महिलाओं को कैंसर होता है और उसके बाद जो मृत्यु होती है तो इसमें 63% जितनी मृत्यु है जो है वो प्रिवेंटेबल थी अगर राइट टाइम पर स्क्रीनिंग हो जाता, और 37% में अगर टाइमली ट्रीटमेंट मिल जाती तो फिर वो आज भी एक नॉर्मल जीवन जी रहे होते हैं। हमने देखा ना बड़े बड़े सेलिब्रिटीज जो हैं, Manisha Koirala, then we have Sonali Bendre, तो ऐसे कुछ सेलिब्रिटीज हैं जो जिनको कैंसर हुआ था लेकिन they are doing very well now, right. Of course वो एक बहुत ही डार्क फेज में से निकले हैं, लेकिन because they are educated, because they have seen the world, right, because उनके पास पैसे हैं, वो एम्पावर्ड हैं, तो राइट टाइम पर राइट ट्रीटमेंट मिली and they are looking very beautiful even today, right. वो means you can see them, they are glowing again. तो this is just an example कि it's not an end, it can be treated अगर राइट सारी चीज़ें जो हैं वो टाइम पर मिल जाए, टाइम पर स्क्रीनिंग हो जाए, टाइम पर दवाई मिल जाए, टाइम पर केयर मिल जाए। कोविड के टाइम पर भी ऐसा ही हुआ था ना, हेल्थ केयर सिस्टम में कितनी डिस्पैरिटीज़ हैं वो सारी चीज़ें हमें देखने को उस समय पर मिली थी। और सबसे बड़ा इश्यू जो है that is lack of knowledge on cancer types and causes. बहुत सारे अलग अलग कैंसर महिलाओं को होने के चांसेस होते हैं, जैसे कि breast cancer, cervical, ovarian, uterine cancer. तो ये सारी चीज़ों को लेकर महिलाओं में अवेयरनेस क्रिएट हो और चेकअप्स को लेकर डिसीजन मेकिंग का पार्ट वो नहीं रहती है। लेकिन फॉर एग्जांपल अगर गांव की महिला है तो फिर शहर में जाना पड़ेगा, पहले तो उनको पता होना चाहिए कि मुझे ऐसा कुछ हुआ है या फिर ऐसा हो सकता है या फिर ये प्रॉब्लम जो है तो let me go to a city और वहाँ पर जाकर स्कैनिंग करवाए या फिर जो भी रिपोर्ट्स निकालने हैं वो रिपोर्ट्स निकाले, फिर वो पैसे वैसे जो लगेंगे, तो ये सारी चीज़ें जो हैं उसमें उनका भी डिसीजन होना चाहिए ना। फिर अगर वो जा ही नहीं पा रहे हैं या फिर उनको कोई ले नहीं जा रहा है तो फिर यू कैन इमेजिन कि स्क्रीनिंग ही नहीं होगी तो फिर ट्रीटमेंट कैसे स्टार्ट होगी। तो ग्रास रूट लेवल पर भी ये ट्रैवल डिफिकल्टीज और ये सारी चीज़ों की वजह से महिलाओं को बहुत सारी दिक्कत हो रही है। Lack of agency in women's healthcare highlighted in 2019 study. Only 37% of women had access to healthcare compared to 67% of men. Regular healthcare में भी ऐसा है कि हेल्थ केयर के एक्सेस की बात करें तो 67% मैन और कंपैरिजन में 37% महिलाओं को हेल्थ केयर का एक्सेस मिलता है। तो क्या वो बीमार नहीं होती? बीमार होती है, लेकिन इंपॉर्टेंस नहीं दिया जाता। तो सेंट्रल गवर्नमेंट को ऑफकोर्स जो मैटरनल हेल्थ है उस पर सेंट्रल गवर्नमेंट का काफ़ी अच्छा फोकस है, काफ़ी चीज़ें जो हैं, काफ़ी अच्छी स्कीम्स भी चल रही है सेंट्रल लेवल पर, स्टेट लेवल पर। लेकिन दूसरी जो चीज़ें जैसे कि कैंसर हैं और दूसरे ऐसे जो डिजीज़ेस हैं तो उनको लेकर अवेयरनेस क्रिएट करने की ज़रूरत है। और जो आयुष्मान कार्ड है तो उसमें बहुत सारी ऐसी चीज़ें जो हैं उनको भी कवर करने की ज़रूरत है, खास करके महिलाओं को होने वाले जो प्रॉब्लम्स हैं या फिर जो वल्नरेबिलिटीज़ हैं तो उनको ये आयुष्मान भारत में अगर कवरेज मिलेगा, अवेयरनेस क्रिएट होगी, रिपोर्ट्स और स्क्रीनिंग इन सारी चीज़ों में अगर राहत मिलेगी तो फिर बहुत सारी महिलाएं जो हैं उनको राइट ट्रीटमेंट मिल सकती है। And uh, that's basically everything in today's uh, discussion, dear friends. Uh, thank you very much for your love and support. Uh, right, uh, you can get in touch with me via social media और सारी लिंक्स जो है वो आपको वीडियो डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। वीडियो पसंद आया हो तो share the video and of course questions भी हैं आज, right? Let me quickly take you through the questions. Okay, तो सबसे पहला क्वेश्चन ये है कि during which year was Goa officially declared uh, the 25th state of our country? हमारे देश का 25th राज्य गोवा कब बना? दूसरा क्वेश्चन है, ये एक टर्म है, ये एक शब्द है जिसको कहते हैं क्वाड्रुपल स्कल्स। ये क्वाड्रुपल स्कल्स जो हैं ये किस स्पोर्ट्स में यूज किया जाता है या फिर किस स्पोर्ट्स के साथ जुड़ा हुआ ये शब्द है? जी ट्वेंटी की स्थापना किस साल में हुई थी? और लास्ट क्वेश्चन है, global partnership on artificial intelligence, इसका करंट चेयर कौन सा देश है? And that's everything in today's discussion dear friends, right? तो वीडियो को शेयर ज़रूर कीजिएगा दूसरे स्टूडेंट्स के साथ, बहुत सारे लोगों को curiously education के बारे में और इस सीरीज के बारे में पता नहीं है, तो उन तक पहुंचाने का काम जो है वो आपका है। And let me tell you one more thing dear friends, कल संडे है तो कल ये सीरीज जो है वो बंद रहेगी। Tomorrow it will be day off. अब हम डायरेक्टली मिलेंगे मंडे को। Till then God bless you all. जय हिंद।